दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। इसका इस्तेमाल करने के बाद में बालों की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होने लगती है। इसके साथ साथ अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो रही है तो हेयर फॉल आपका कंट्रोल होता है। इसके अलावा अगर आपको रूसी की प्रॉब्लम है, आपके बालों में डेंड्रफ है, इसका इस्तेमाल करने से वो भी दूर होता है और बाल आपके नेचुरल तरीके से सिल्की और शाइनी बनते हैं। ये एक नेचुरल कंडीशनर का भी काम करता है। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको इस रेमेडी को कब लगाना है और कैसे लगाना है, जिससे कि ये बालों में पूरा पूरा इफेक्ट दिखा सके। इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो आइए चलिए देख लेते हैं कि इस रेमेडी को कैसे बना के तैयार करना है। तो इसको बनाने के लिए हमको सबसे पहले चाहिए होगा एक खाली पैन और इसको रख देना होगा आपको मीडियम फ्लेम पे। तो मैं इस पैन के अंदर डाल रही हूँ लगभग 200 से 300 ml पानी, यानी कि एक से डेढ़ ग्लास पानी आप इसके अंदर डाल दीजिए और इसको गर्म करने के लिए छोड़ दीजिए। इसके बाद में हम इसके अंदर कुछ चीज़ों को ऐड करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो कि हमें चाहिए होगी वो है राइस। आप यहाँ पे कोई भी राइस यूज कर सकते हैं, जो भी आप अपने खाने में इस्तेमाल करते हो वो वाले राइस ले सकते हैं। मैं इस रेमेडी को सिर्फ एक बार के लिए बना के तैयार कर रही हूँ। इसके लिए मुझे चार चम्मच चाहिए होंगे राइस। तो मैं यहाँ पे लगभग चार चम्मच राइस का यूज कर रही हूँ। अब जो पानी हमने गर्म करने के लिए रखा हुआ था वो हल्का गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर जो हमने चावल लिए हैं उसको डाल देंगे और अच्छे से चम्मच से चलाते हुए इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम इसके अंदर ऐड करेंगे वो है मेथी दाना, यानी कि फेनुग्रीक सीड्स। ये मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ एक चम्मच। मेथी दाना के इस्तेमाल से हमारे बालों की लंबाई में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आता है, बालों का टूटना झड़ना भी बंद होता है और बाल मोटे और घने भी बनते हैं। तो इस मेथी दाना को हमको इस पानी के अंदर डाल देना होगा और राइस के साथ इसको भी बॉईल करेंगे। टेम्परेचर आपको बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखना है, मीडियम टू लो टेम्परेचर पर ही इसको पकाना होगा। इसके बाद में जो इसके अंदर मैं अगली चीज़ ऐड करने वाली हूँ वो है कलौंजी। इंग्लिश में इसको नाइजेला सीड्स भी कहा जाता है। आपको ले लेनी होगी कलौंजी। यहाँ पे मैं एक चम्मच कलौंजी ले रही हूँ, आप कलौंजी का पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको भी हम इस फेनुग्रीक सीड और राइस के अंदर अच्छे डाल के बॉईल कर लेंगे। इसके बाद में जो हमें अगली चीज़ लेनी होगी वो है नीम के पत्ते। आपको ले लेने होंगे ये कुछ पंद्रह से बीस नीम के पत्ते। अगर आपके पास में फ्रेश नीम के पत्ते नहीं हैं तो आप उसकी जगह पे सूखे पत्तों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इन पत्तों को पीस भी सकते हैं, उसके बाद में इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, या फिर इनको छोटा-छोटा सा कट कर लीजिए या फिर इनको क्रश कर लीजिए, उसके बाद भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
मैं यहाँ पे इसी तरह से साबुती इसके पत्ते इसके अंदर डाल देती हूँ और इन सभी चीज़ों को हमको उबालना होगा लगभग पाँच से सात मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम पे आपको इन्हें अच्छे से बॉईल करना होगा, जिससे कि इनकी सारी की सारी क्वांटिटी इस वाटर के अंदर आ जाएँगी। लगभग सात से आठ मिनट इन सभी चीज़ों को बॉईल होते हुए हो चुके हैं और हमने वाटर के अंदर जो भी चीज़ें ऐड की थी वो भी अच्छे से बॉईल हो चुकी हैं। इसी स्टेज पे हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसको छान के इसका जो पानी है वो अलग कर लेंगे। छानने के बाद में जो ये राइस बचेगा, मेथी, कलौंजी, नीम के पत्ते, ये सब चीज़ों को आपको फेंकना नहीं है। इसको आपको अच्छे से पीस के बारीक सा पेस्ट बना लेना है और इसको अपने हेयर मास्क की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अब इस वाटर के अंदर हमको ऐड करना होगा एक कप कच्चा दूध। मैं यहाँ पे लगभग 30 से 40 एम एल इस वाटर के अंदर दूध को ऐड कर रही हूँ।
आप एक छोटी कटोरी कच्चा दूध ले सकते हैं।
और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो इस तरह से ये हमारा मैजिकल वाटर बनके तैयार हो चुका है बालों में लगाने के लिए। अब इसको आपको लगाना कब है ये जान लेते हैं। आपको अपने बालों को धुलने के बाद में जब हम अपना बालों में कंडीशनर करते हैं उस समय आपको कंडीशनर की जगह इस वाटर से अपने बालों को धुलना होगा। याद रहे, आप पहले बालों में शैम्पू कर लीजिए, उसके बाद में कंडीशनर की तरह इसे अपने बालों में लगा के रखिए और उसके बाद में प्लेन वाटर से अपने बालों को धो लीजिए। जब भी आप अपने बालों को धोएं तो इसी वाटर का अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके बाल बहुत तेज़ी से लंबे और घने होंगे और बाल मजबूत और मोटे बनेंगे। आई होप कि आज का video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना और pink she channel को सब्सक्राइब जरूर करना।